A news update sponsored by ProSkill Hub. Get your dream job. Address Ground floor, John Tower, College Chauraha, Rewa.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Vindhya Times में। खबर Madhya Pradesh के रीवा से है, जहां वेटनरी कॉलेज के छात्र छात्राएं विगत 15 दिनों से अपनी मांगों को लेकर कॉलेज में धरना पर बैठे हुए हैं, लेकिन सरकार द्वारा इनकी मांगें अभी तक पूरी नहीं की गई हैं। वेटनरी कॉलेज के छात्राओं का कहना है कि हम लोग अपनी तीन मांगों को लेकर विगत 15 दिनों से धरने पर बैठे हैं, लेकिन सरकार द्वारा हम लोगों का ध्यान नहीं दिया जा रहा, जिसको लेकर हम लोग कॉलेज में चाय बेचने को मजबूर हैं और अब हम लोग कल से भूख हड़ताल पर जाएंगे। अगर हमारी मांगे फिर भी पूरी नहीं होंगी तो हम लोग सड़क पर उतरकर विरोध प्रदर्शन करेंगे। देखिए वेटनरी कॉलेज के छात्र छात्राओं ने इस पर क्या कहा है।
बताइए क्या नाम है आपका?
मेरा नाम श्रुति श्रीवास्तव है, मैं फाइनल ईयर से हूँ, college of veterinary science and animal husbandry, और हम लोग यहाँ पे स्ट्राइक में बैठे हुए हैं। आज हमारा डे 14 है और हमारी तीन मुख्य मांग हैं, जिसमें से पहली कि हमारे यूजी स्टाइपेंड में वृद्धि होनी चाहिए, जो कि मात्र चार हज़ार छः सौ रुपये है, जो कि बाकी राज्यों के मुकाबले काफ़ी कम है। और अगर इंटर्नशिप में आके भी हमें घर से मांगना पड़े तो क्या ही है, फिर हम इंटर्नशिप में आके भी हमें घर से मांगना पड़ेगा। और हमारी दूसरी मांग ये है कि हमारी वैकेंसीज़ में इंक्रीमेंट होना चाहिए। और तीसरी मांग ये है कि हमें पीजी में भी स्टाइपेंड मिलना चाहिए।
पिछले कई दिनों से आप लोग धरने में बैठे हैं, अभी तक आपकी मांगे पूरी नहीं होती दिखाई दे रही है, तो अब अगली प्रोसीजर क्या है आप?
जी नहीं, अभी तक आ, आज हमारा स्ट्राइक का डे 14 है। आज शाम को हम कैंडल मार्च करेंगे और कल से हम लोग भूख हड़ताल में जाएंगे।
इसके पहले कोई सरकार या कोई अधिकारी आपकी बात सुनने के लिए आया है यहाँ?
आ, हम लोगों की मतलब ऐसे कोई नहीं आए यहाँ पे, हम ही लोग गए थे। हमारे कॉलेज के कुछ छात्र भोपाल गए थे, वहाँ पे वित्त मंत्री से बात हुई और सीएम से भी बात हुई है और पुष्पराज जी से भी बात हुई है, सिंधिया जी से भी संपर्क हुआ है, पर अभी तक हमारे पास कुछ रिटन नोटिफिकेशन नहीं आया है।
क्या नाम है आपका?
श्रुति श्रीवास्तव।
बताइए क्या नाम है आपका?
आ, मेरा नाम रंजीत पटेल है, मैं वेटनरी कॉलेज रीवा का छात्र हूँ और हम यहाँ पे पिछले चौदह दिनों से स्ट्राइक धरने पे बैठे हुए हैं। आप लगातार देख रहे हैं कि बच्चे हमारे संघर्ष करे जा रहे हैं, पर सरकार की तरफ से अभी तक हमारे लिए कोई ना आश्वासन आया है, ना कोई यहाँ पे सरकार का एक भी आदमी यहाँ के हमसे मिला है। हमारी तीन मुख्य मांगें हैं, जिसमें पहली मांग हमारी ये है कि जो सिर्फ छियालीस सौ रुपये मात्र हमें स्टाइपेंड दिया जाता है, जो कि एक दिहाड़ी मजदूर से भी कम है, उसे बढ़ाकर अन्य राज्यों की तुलना में जैसे बाईस हज़ार तेईस हज़ार तक मिल रहा है रा, राजूवास में और बिहार में, तो उसके बराबर किया जाए। हमारी दूसरी मांग ये है कि हमारी जो सीट्स हैं सरकारी आंकड़े की माने तो 280 के आसपास जो बची हुई हैं, वो कहने के लिए 127 को अभी जिन पे पेपर हो चुका है उन पर भर्ती नहीं हुई है, तो वो काट के और अभी मान के चलिए आप 120, 30, 50 के आसपास बची हुई हैं। तो आप देखिए यहाँ पे जो बच्चे हैं वो 130 का 500-600 बच्चे यहाँ हैं और तीनों कॉलेज में मिला के 1500 से भी ज़्यादा छात्र पढ़ रहे हैं और 7000 से 8000 अभी बेरोजगार बैठे हुए हैं और उनके लिए सिर्फ 150 सीट बची हुई हैं। तो उनको बढ़ाकर एक सम्मानीय स्थिति में पहुंचाया जाए जिससे कि सारे जो बच्चे आने वाले हैं उनका भविष्य सुरक्षित रहे। हमारी तीसरी मांग ये है कि जो पीजी में स्टाइपेंड अन्य राज्यों में बीस हज़ार पचास हज़ार तक की प्रभावित है, तो उसे कम से कम हमारा इतना तो किया जाए कि जो बच्चे पीजी में यहाँ आते हैं वो अध्ययन करने के लायक तो हों। आज ये हाल है हमारी यूनिवर्सिटी का कि छात्र एडमिशन नहीं ले रहे हैं पीजी में, हमारी यूजी की सीटें खाली जा रही हैं। उसका कारण सिर्फ जो फीस वृद्धि है वो है, और फीस वृद्धि सरकार लगातार कर रही है और यहाँ पे उनको मानदेय तक नहीं दिया जा रहा है। तो तीसरी मांग हमारी ये है। और मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि हमारे जो मुख्यमंत्री जी हैं 2012 में जो घोषणा की है की थी उन्होंने कि हमारा स्टाइपेंड बढ़ा के मेडिकल के बराबर करेंगे, कि ये बात कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं कि मुख्यमंत्री जी को जो घोषणाधारी कहा जाता है, हम उस चीज़ को देख रहे हैं कि हाँ हमारे साथ वो हो रहा है। तो हमारी मुख्यमंत्री जी से ये भी एक अपील है कि यदि आप घोषणा करते हैं तो कम से कम उसको पूरा करिए, नहीं तो आप घोषणा बिल्कुल मत करिए। और आप यदि अभी भी मैं सरकार से ये खुल के कहना चाहूँगा, अभी भी यदि सरकार हमारी बात नहीं मानती यदि, तो कल से हम सभी भूख हड़ताल पर जाएंगे। और इसकी जिम्मेदार यदि किसी भी छात्र को कुछ होता है तो इसकी जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ सरकार है, हमारी Madhya Pradesh शासन होगा उसका जिम्मेदार। और उसके बाद भी यदि कुछ नहीं हुआ तो हम कड़े से कड़े कदम पे जाएंगे। हमें यदि ज़रूरत पड़ी तो हम तीनों कॉलेज में Madhya Pradesh के जो हैं उन पे ताला डालेंगे, सरकारी सेवाएं बंद करवाएंगे, पर अपनी अपनी मांगे मनवाए बिना यहाँ से नहीं हटेंगे।
A news update sponsored by ProSkill Hub. Get your dream job. Address Ground floor, John Tower, College Chauraha, Rewa.